Hello Dear Viewers, तो मेरे प्यार दूस्तों, Class 10 and Class 12 Board Candidates Basically Class 12, आप लोगों के लिए एक बहुत अची ख़बर है Basically Class 12 के CBAC के स्टुडेंट के लिए साथ-साथ जो भी अन्य Board के Candidates हैं, जो Class 10 and 12 में पढ़ते हैं जो अधर Board Candidates हैं, वो लोग भी इस चीज़ को Follow करें क्योंकि सब कुछ depend करता है CBAC के उपर और जो भी CBAC decision लेगी, वो finalize किया जाएगा आपके state के लिए तो इसी बीच में आप सबको एक चीज़ बता दू मेरे प्यार दूस्तों कि CBAC आपके लिए, हमारे लिए या किसी के लिए कुछ नहीं करने वाली CBAC का हमेशा से stand रहता है, कि वो अपना exam करवाएगी और जैसा कि मेरे प्यार दूस्तों वो लोग अपना stand पिछले साल भी लिये थे और class 10 की अगर बारी मैं बता हूँ, जब class 10 का exam cancel हुआ था उस समय भी आप लोगों को याद होगा, हमारी कुछ वीडियोज आप उठा कर देख सकते हो कि हम हमेशा चिला रहे थे, क्योंकि हम लोग exact point पकड़के बैठे हुए थे point के बारे में बता रहे थे, हमारा tag trend कर रहा था, हमारा twitter पे trend कर रहा था करो प्रात्मे करो जरूर सुनेंगे और तभी आप लोगों का जो है success मिलेगा exam cancel होंगे इसी बीच एक बहुत अच्छी अपडेट आई है आप लोगों के लिए वो मैं आप लोगों को full proof के साथ screen पर दिखाऊंगा और मैं आप सबसे कहना चाहता हूँ कि आप लोग जो कोशिस बरकरार हैं जो कोशिस आप कर रहे हैं तरतरी हम जरूर जीतेंगे तो एक काम की चीज में प्यार दूस्तों छोटी से वीडियो फूर फिर पूरा details देता हूँ साथ सब्जेक्ट की बात कर लें physics, chemistry, mathematics and biology इसी के साथ मेरे प्यार दोस्तों डाउटनेट पर चल रही है कोटा टॉप फकल्टी जहां पर जीवी सर, एनजे सर, मैम, एके मैम साथ साथ प्रिंच सर हैं उसी के साथ टॉप बेस्ट एजुकेटर्स भी आप लोगों को यहां प तो देर किस बात की डाउनलोड नाव पाय दुगने फायदे, thank you so much तो मेरे प्यार दुस्तों, on screen आप देख सकते हैं, जैसा कि मैं आप सब को हमेशा से कह रहा हूँ कि आप लोग घबराईएगा, बिल्कुल भी नहीं, हम सब आपके साथ हैं, कोई भी प्राब्लम होगी, तो हम लोग हैं, हम है अनुराग बया, SBG साथ, जितने भी अधर करके इंटर्नल एसेस्मेंट पर पास कराए गया है, क्या वैसे ही CBAC क्लास 12 के लिए करेगी, इस आर्टिकल में मेरे दुस्तों, मैं आप सब को बता दू क्या कहा गया है, बहुत अच्छा निउस है आप लोगों को, जा कर ये पढ़ना जरूर चाहिए, और तो और आप लो निउस यह है कि जून में आपका मीटिंग होने वाला है, और एक चीज यहां पर जो मैं आप लोगों से हमेशा कहता हूँ, देखो, जितने भी स्टेट बोड वाले देख रहे हैं, जो लोग हमेशा मेरे को नेगेटिव कमेंट करते हैं, आप जो कहते हो कि सिचुएशन खर करनल कॉल पर कहा है कि जून में डिसीजन गया जाएगा, बट यहां पर देख सकते हैं, अगर सिचुएशन खराब रहा, तो CBSE Class 12 का एक्जाम सेम किया जाएगा Class 10 की तरह, आप देख सकते हैं, मतलब Class 10 की तरह आपको भी इंटरनल एसेश्मेंट पर पास कराया जाएगा, उसी के साथ यहां पर कहा गया और इसके रिगार्डिंग कुछ बात नहीं है, एक और आप paragraph को देखिए, वहां पर कहा गया है, अगर एक्जाम नहीं हो पाते हैं, जुलाई में आप देख सकते हैं, तो आगे डिले नहीं होगा, आपके एक्जाम नहीं होगे, cannot further delay conducting the exams, और ज्यादा लेट नहीं कर सकते, और आप देख सकते हैं, क्योंकि entire exam process बहुत time लेता है, result declaration और यह सब करते करते, यह end हो जाएगा अगस्ट में, तो यह student के admission पे बहुत ज्यादा effect करेगा, और higher education में आपको effect करेगा, तो ऐसे में हम सब को पता है, कि सब लोग आपके support में हैं, कि exam नहीं होना चाहिए, क्योंकि situation बहुत ही ज़्यादा खराब है और critical है, और आप लोग मेरे प्यार दोस्तों जो मेहनत कर रहे है, twitter पे अभी यह trend कर रहा है, hashtag students, board students, तो यही use करें, इसके अलावा और कुछ नहीं, और हम आपके साथ हैं, आप लोग बिल्कुल भी मत गब परचा रखें, exam जरूर कैंसल होंगे, तो मिलते हैं अगली update में, hope so में पर दूस्तों आप वीडियो समझे होंगे, अपना ख्याल रखें, हस्ते मुस्कुराते लिए, thank you so much